Allahabad हाईकोर्ट ने जेल में बंद सजायाफ्ता कैदियों को दिए जा रहे मानदेय सहित अन्य मूलभूत सुविधाओं के न मिलने पर चिंता जताई है। कोर्ट ने कहा है कि सरकार इस संबंध में उपयुक्त कदम उठाए। जेलों में कैदियों को सही खाना मिले, वर्दी मिले और उचित मानदेय दिया जाए, जिससे जेलों में लंबा समय बिताने वाले कैदियों के जीवन स्तर में सुधार हो सके। कोर्ट ने इस संबंध में महाधिवक्ता से अगली सुनवाई पर जेलों में सुधार के लिए उठाए गए कदमों की जानकारी उपलब्ध कराने को कहा है। कोर्ट अब इस मामले में बाईस मई को सुनवाई करेगी। वाराणसी के बच्चे लाल की ओर से दाखिल जनहित याचिका पर मुख्य न्यायमूर्ति प्रीतिंकर दिवाकर और न्यायमूर्ति एस डी सिंह की खंडपीठ सुनवाई कर रही थी। सुनवाई के दौरान वित्त सचिव और जेल महानिदेशक कोर्ट में उपस्थित थे। कोर्ट में सुनवाई के दौरान जेलों में काम कर रहे कैदियों को दिए जाने मानदेय, प्रतिदिन खाने पर खर्च किए जाने वाले बजट और उनको दी जाने वाली वर्दी का ब्यौरा दिया गया। बताया गया कि कैदियों को प्रतिदिन खाने पर छिहत्तर रुपये खर्च हो रहे हैं। इस पर कोर्ट ने आपत्ति कर कहा कि इतने कम बजट में एक कैदी को खाना कैसे दिया जा सकता है। कोर्ट ने कहा कि कागजी बातें और जमीनी हकीकत अलग है। कोर्ट ने कैदियों को दिए जा रहे मानदेय पर भी चिंता जताई। कहा कि नए जेल सुधार कानूनों के आने के बाद मानदेय जस का तस है, उसमें कोई बदलाव नहीं है। फिर नए और पुराने जेल सुधार कानून में फर्क क्या है? कोर्ट ने पूछा कि यूपी में कितनी वर्टिकल जेलें बनाई जा रही हैं? जेल अधिकारी इसका सटीक जवाब नहीं दे पाए। कोर्ट ने कैदियों के स्किल डेवलपमेंट किए जाने के मामले में भी ठोस कदम उठाए जाने की जरूरत बताई। इस पर महाधिवक्ता ने आश्वासन दिया कि वो जेलों की सुधार के मामले में अफसरों से बात कर ठोस कदम उठाएंगे। इस पर कोर्ट ने उठाए जाने वाले कदमों की जानकारी अगली तिथि पर देने को कहा। साथ ही सुनवाई के लिए तिथि तय कर दी।